नमस्कार, आज मैं आपको सुनाने आया हूँ एक कहानी। आज कोई पढ़ाई नहीं, आज सिर्फ एक स्टोरी, और स्टोरी एक नंबर की 1729, जिसे ज़्यादातर Hardy-Ramanujan नंबर से जाना जाता है। हाँ, कई लोग इसको टैक्सी कैब नंबर भी बोलते हैं और कई इसे मैजिक नंबर भी बोलते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस मैजिक नंबर की या Hardy-Ramanujan नंबर की कहानी। आइए एक छोटी सी इंट्रो के बाद। तो आइए शुरू करते हैं Hardy-Ramanujan नंबर की स्टोरी। इस कहानी में दो मैथमेटिशियन हैं, पहले ब्रिटिश मैथमेटिशियन हार्डली और दूसरे इंडियन मैथमेटिशियन श्रीनिवास रामानुजन। एक बार की बात है, श्रीनिवास रामानुजन काफ़ी बीमार पड़ गए तो वो उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ा। तो हार्डली उनसे मिलने के लिए एक कैब के थ्रू उनके पास गए। वो हॉस्पिटल पहुंचे, उनसे उनका हालचाल पूछा। देखिए, अब होता क्या है, अगर दो शरारती बच्चे आपस में मिल गए तो वो शरारतों से रिलेटेड बातें करेंगे। दो चाय पीने वाले लोग आपस में मिल बैठे तो वो चाय से रिलेटेड बात करेंगे। उसी तरह से जब दो मैथमेटिशियन आपस में मिलेंगे तो वो नंबर्स या मैथमेटिक्स से रिलेटेड ही बातें करेंगे। तो हुआ भी ऐसा ही। हार्डली ने रामानुज का हालचाल पूछा और उसके बाद वो आ गए वही मैथमेटिक्स से रिलेटेड बातों में। उन्होंने कहा कि रामानुज, मैं जिस कैब के थ्रू आया हूँ उस कैब का नंबर बड़ा ही बोरिंग था। रामानुजन ने पूछा कि क्या नंबर था वो? तो वो बोले वो नंबर था 1729, ये बड़ा ही बोरिंग नंबर है। रामानुज ने कुछ समय लिया और कुछ कुछ पलों के बाद ही उन्होंने कहा, अरे ये नंबर तो बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो हार्डली ने पूछा वो कैसे? कहते ये नंबर जो है ना, ये दो पॉजिटिव नंबर के क्यूब का सम है और ये ऐसा सबसे छोटा नंबर है और ऐसा लिखने के लिए इसको दो तरीके हैं, यानी कि 1729 को आप दो नंबर के क्यूब के सम में लिख सकते हैं और वो भी दो तरीके से, और ऐसा होने वाला ये सबसे पहला और सबसे छोटा नंबर है। इसके बाद तो बाकी काफ़ी सारे नंबर आ गए और उस दिन से, उस दिन के बाद से 1729 को Hardy-Ramanujan नंबर से जाना जाता है। तो 1729 को आप लिख सकते हैं 1 का क्यूब प्लस 12 का क्यूब, और इसको एक और तरीके से लिखा जा सकता है 9 का क्यूब प्लस 10 का क्यूब, यानी कि 1 का क्यूब प्लस 12 का क्यूब is equal to 1729 और 9 का क्यूब प्लस 10 का cube is also equal to 1729। तो ये स्टोरी थी 1729 नंबर की। देखिए, इस कहानी से सिर्फ एक बात पता चलती है कि अगर आप मैथमेटिक्स पढ़ते हैं तो आपका सेंस ऑफ ह्यूमर, चीज़ों को देखने का नज़रिया बिल्कुल अलग होता है। तो मैथ पढ़ते रहिए, मैथ में इंटरेस्ट बनाइए, सिर्फ इतना ही कहूँगा। मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है प्रोबेबिलिटी। तब तक के लिए नमस्कार।